नमस्कार, आप देख रहे हैं Tpv News और मैं हूं आपके साथ इंदु राठौड़। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे और नजर डालेंगे आज की कुछ अहम खबरों पर। टोंक के Nivai, सदर Nivai और दतवास थाने का ए एस पी मनीष त्रिपाठी ने निरीक्षण किया। इस दौरान ए एस पी ने थानों में व्यवस्थाओं की जानकारी ली और ए एस आई तथा हेड कांस्टेबल को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। आपको बता दें कि पुलिस अधीक्षक जब थानों का निरीक्षण करने पहुंचे तो उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया।
जी, आज सुबह से मैं सर्कल Nivai के विभिन्न थानों में गया हूं और क्योंकि मैंने अभी दो दिन पहले ही ज़िले को ज्वाइन किया है, तो मैं इस ज़िले के विभिन्न थानों में इसका एक ज्योग्राफिकल ओरिएंटेशन के हिसाब से मैं भौगोलिक परिस्थितियां, वहाँ की क्या स्थितियां हैं, सबको ना केवल मैं फिज़िकली देख रहा हूँ, वहाँ के मुलाजमानों से बात कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं ये करना चाहता हूँ कि हम अपना घर ठीक करें, अपने व्यवस्थाएँ ठीक करें। समाज से हमारी बहुत सारी उम्मीदें हैं, समाज को हमसे बहुत सारी उम्मीदें हैं, लेकिन सबसे पहले हम अपना घर ठीक करेंगे, अपना घर इम्प्रूव करेंगे, अपना व्यवहार ठीक करेंगे। बाहर से आने वाले लोगों को हम पे विश्वास हो। हमारी बुलंदी तभी संभव है जब हम सबसे पहले खुद ठीक होंगे। तो मैं ये बात, ये मैसेज मेरी टीम के एक एक आदमी डाउन the line सिपाही तक पहुंचाना चाहता हूँ। मैं ये भी समझाना चाहता हूँ कि हम अच्छा काम करेंगे तो लोग हमारी प्रशंसा करेंगे। रोज़ एक अच्छा काम करेंगे।
लाडनू पुलिस ने मादक पदार्थों के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए एक बिना नंबर की बाइक पर सवार दो तस्करों को अफीम के साथ गिरफ्तार किया है। बता दें कि पुलिस ने हनुमान राम पुत्र भियाराम मेघवाल निवासी कमेडिया व मनोहर उर्फ मनोज पुत्र भक्ताराम मेघवाल निवासी कमेडिया को गिरफ्तार किया है। दोनों के पास से एक सौ अस्सी ग्राम अफीम बरामद किया गया। फिलहाल एन डी पी एस act में मामला दर्ज कर लिया गया है। अलवर जिले के खैरथल में बंद पड़ी फ्लोर मिल में चोरी हुई थी। उस मामले में पुलिस ने चोरी के सामान के साथ दो चोरों को गिरफ्तार किया। बता दें कि चौदह जनवरी को दीपक गुप्ता ने चोरी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। धरीयावाद में स्थित मंदिर में बनी गुफा में एक अजगर ने बंदर को निगल लिया। वीडियो में देखा जा सकता है कि एक लंबा अजगर गुफा की ओर जा रहा था। बता दें कि इसकी जानकारी संबंधित विभाग को दी गई और विभाग इस पर कार्रवाई कर रहा है। राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय रायला में व्यावसायिक शिक्षा योजना के अंतर्गत सेमिनार प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें कक्षा नौ से बारह की छात्र छात्राओं ने मॉडल बनाए। इसके साथ ही सेमिनार में विद्यार्थियों के द्वारा व्यावसायिक शिक्षा से संबंधित विषयों पर मौलिक विचार भी प्रस्तुत किए गए। Bundi के नैनवा बस स्टैंड पर चारों ओर हो रहा अतिक्रमण वाहन चालकों के लिए बड़ी मुसीबत बन गया है, लेकिन नगर पालिका अतिक्रमण के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। बता दें कि बस स्टैंड पर रोजाना दर्जनों बस का आवागमन होता है, लेकिन यहां लगने वाले फल सब्जी के ठेले वाहन चालकों के लिए बड़ी मुसीबत बन गए। Deedvana के नजदीकी ग्राम दौलतपुरा में विवाहिता की संदिग्ध हालत में मौत हो गई, जिसके बाद उसका पोस्टमार्टम करवाया गया। जानकारी के अनुसार मृतका ने पंद्रह माह पूर्व कुंभाराम के साथ प्रेम विवाह किया था। मूल रूप से मृतका शारदा गांव पाबूपुरा की निवासी है। पुलिस ने बताया कि महिला का पोस्टमार्टम कराया गया है, जिसकी रिपोर्ट आने के बाद ही स्थिति साफ हो पाएगी।
रामपुरा में धूमधाम से Rajasthan के सुप्रसिद्ध लोक देवता वीर तेजाजी महाराज की जयंती मनाई गई। इस उपलक्ष्य पर वीर तेजाजी व बासक बाबा धाम रामपुरा में गादीपति रतनलाल महाराज ने विशेष पूजा अर्चना कर लोक देवता वीर तेजाजी महाराज की जीवनी पर प्रकाश डाला। इस दौरान तेजाजी की महाआरती कर प्रसाद वितरण भी किया गया। फिलहाल के लिए इतना ही, तब तक के लिए देखते रहें Tpv News.